सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा दस से Hindi स्पर्श की पुस्तक से पाठ पढ़ेंगे तताँरा वामीरो कथा। ये जो कथा है लीलाधर मंडलोई जी ने लिखी है। तताँरा वामीरो कथा एक प्रसिद्ध लोक कथा है। इसमें प्राचीन लोक विश्वास पर आधारित एक प्रेम कथा का वर्णन किया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। अंडमान द्वीप समूह का अंतिम दक्षिणी द्वीप है लिटिल अंडमान। यह पोर्ट ब्लेयर से लगभग 100 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इसके बाद निकोबार द्वीप समूह की श्रृंखला आरंभ होती है, जो निकोबारी जनजाति की आदिम संस्कृति के केंद्र है। निकोबार द्वीप समूह का पहला प्रमुख द्वीप है कार निकोबार, जो लिटिल अंडमान से 96 यानी कि छियानवे किलोमीटर दूर है। निकोबारियों का विश्वास है कि प्राचीन काल में ये दोनों द्वीप एक ही थे। इनके विभक्त होने की, विभक्त मीन्स बटा हुआ, विभक्त होने की एक लोक कथा है जो आज भी दोहराई जाती है। लोक कथा मीन्स जन समाज में प्रचलित प्रथा, एक कथा है। सदियों पूर्व जब लिटिल अंडमान और कार निकोबार आपस में जुड़े हुए थे, तब वहाँ एक सुंदर सा गांव था। पास में एक सुंदर और शक्तिशाली युवक रहता था, उसका नाम था तताँरा। निकोबारी उसे बहुत प्रेम करते थे। तताँरा एक नेक और मददगार व्यक्ति था। सदैव दूसरों की सहायता के लिए तत्पर रहता था। अपने गांव वालों को ही नहीं अपितु समूचे द्वीपवासियों की सेवा करना अपना परम कर्तव्य समझता था। उसके इस त्याग की वजह से वह बड़ा चर्चित था। सभी उसका आदर करते, वक्त मुसीबत में उसे स्मरण, स्मरण मतलब याद करते और वह भागा भागा वहां पहुंच जाता। दूसरे गांवों में भी पर्व त्योहारों के समय से विशेष रूप से उसे आमंत्रित किया जाता था। उसका व्यक्तित्व तो आकर्षक था ही, साथ ही आत्मीय स्वभाव की वजह से लोग उसके करीब रहना चाहते थे। पारंपरिक पोशाक के साथ वह अपनी कमर में सदैव एक लकड़ी की तलवार बांधे रहता। लोगों का मत था, बावजूद लकड़ी के होने पर उस तलवार में अद्भुत दैवीय शक्ति थी। तताँरा अपनी तलवार को कभी भी अलग नहीं होने देता था। उसका दूसरों के सामने उपयोग भी नहीं करता था, किंतु उसके चर्चित साहसिक कारनामों के कारण लोग उसके तलवार में एक अद्भुत शक्ति का होना मानते थे। तताँरा की तलवार एक विलक्षण रहस्य से भरी हुई थी।
एक शाम तताँरा दिन भर के अथक परिश्रम के बाद समुद्र के किनारे टहलने के लिए निकल पड़ा। सूरज समुद्र से लगे क्षितिज तले डूबने को था। समुद्र से ठंडी ठंडी हवाएँ आ रही थी। पक्षियों की सायकालीन चहचहाटें धीरे धीरे क्षीण होने को थी। उसका मन शांत था। विचार मत तताँरा समुद्री बालू पर बैठकर सूरज की अंतिम रंग बिरंगी किरणों को समुद्र पर निहारने लगा। तभी कहीं पास से उसे एक मधुर गीत गूंजता सुनाई दिया। गीत मानो बहता हुआ उसकी तरफ़ आ रहा हो। बीच बीच में लहरों का संगीत भी उसे सुनाई देता। गायन इतना प्रभावी था कि वह अपनी सुध बुध खोने लगा। लहरों के एक प्रबल वेग ने उसकी तंद्रा भंग की। चैतन्य होते ही वह उधर बढ़ने को विवश हुआ जहाँ से गीत के स्वर बह रहे थे। वह विकल सा उस तरफ़ बढ़ता गया। अंततः उसकी नज़र एक युवती पर पड़ी, जो ढलती हुई शाम के सौंदर्य में बेसुध एक टक समुद्र की देह पर डूबते आकर्षक रंगों को निहारते हुए गा रही थी। यह एक श्रृंगार गीत था। उसे ज्ञात ही ना हो सका कि कोई अजनबी युवक उसके निशब्द, उसको निशब्दता के जा रहा है। एकाएक ऊँची लहर उठी और उसे भिगो गई। वह हड़बड़ाहट में गाना भूल गई। इससे पहले कि वह सामान्य हो पाती, उसने अपने कानों में गूंजती गंभीर आकर्षक आवाज़ सुनी। तुमने एकाएक इतना मधुर गाना अधूरा क्यों छोड़ दिया? तताँरा ने विनम्रतापूर्वक कहा। अपने सामने एक सुंदर युवक को देखकर वह विस्मित हुई, यानी कि हैरान हुई। उसके भीतर किसी कोमल भावना का संचार हुआ, किंतु अपने को संयत कर उसने बेरुखी के साथ जवाब दिया। क्या जवाब दिया? तताँरा मानो सम्मोहित था। उसके कानों में युवती की आवाज़ ठीक से पहुँच ना सकी। उसने पुनः विनय की, तुमने गाना क्यों रोक दिया? गाओ ना। युवती झुंझला उठी। वह कुछ और सोचने लगी। अंततः उसने निश्चयपूर्वक एक बार पुनः लगभग विरोध करते हुए कड़े स्वर में कहा, ढीठता की हद है। मैं जब से परिचय पूछ रही हूँ और तुम बस एक ही राग अलाप रहे हो, गीत गाओ गीत गाओ, आखिर क्यों? क्या तुम्हें गाँव का नियम नहीं मालूम? इतना बोलकर वह जाने के लिए तेज़ी से मुड़ी। तताँरा को मानो कुछ होश आया। उसने अपनी गलती का एहसास हुआ। वह उसके सामने रास्ता रोककर मानो गिड़गिड़ाने लगा, मुझे माफ़ कर दो, जीवन में पहली बार मैं इस तरह से विचलित हुआ हूँ। तुम्हें देखकर मेरी चेतना लुप्त हो गई थी। मैं तुम्हारा रास्ता छोड़ दूँगा, बस अपना नाम बता दो। तताँरा ने विवशता में आग्रह किया। उसकी आँखें युवती के चेहरे पर केंद्रित थी। उसके चेहरे पर एक सच्ची विनय थी।
वामीरो, एक रस घोलती आवाज़ उसके कानों में पहुँची। वामीरो वामीरो, वाह, कितना सुंदर नाम है। कल भी आओगी ना यहाँ? तताँरा ने याचना भरे स्वर में कहा। नहीं, शायद कभी नहीं, वामीरो ने अन्य मनस्कतापूर्वक कहा और झटके से लपाती की तरफ़ बेसुध सी होकर दौड़ पड़ी। पीछे तताँरा के वाक्य गूंज रहे थे, वामीरो, मेरा नाम तताँरा है। कल मैं इसी चट्टान पर प्रतीक्षा करूँगा, तुम्हारी बाट जोहूँगा, ज़रूर आना। वामीरो रुकी नहीं और भागती ही गई। तताँरा उसे जाते हुए निहारता रहा। वामीरो घर पहुंचकर भीतर ही भीतर कुछ बेचैनी महसूस करने लगी। उसके भीतर तताँरा से मुक्त होने की एक झूठी छटपटाहट थी। एक झल्लाट में उसने दरवाज़ा बंद किया और मन को किसी और दिशा में ले जाने का प्रयास किया। बार बार तताँरा का याचना भरा चेहरा उसकी आँखों में तैर जाता। उसने तताँरा के बारे में कई कहानियाँ सुन रखी थी। उसकी कल्पना में वह एक अद्भुत साहसी युवक था, किंतु वही तताँरा उसके सामने एक अलग रूप में आया, सुंदर, बलिष्ठ, किंतु बेहद शांत, सभ्य और भोला। उसका व्यक्तित्व कदाचित वैसा ही था जैसा वह अपने जीवन साथी के बारे में सोच रही थी, किंतु एक दूसरे गाँव के युवक के साथ यह संबंध परंपरा के विरुद्ध था। अतः उसने उसे भूल जाना ही उचित समझा, किंतु यह असंभव सा जान पड़ा। तताँरा बार बार उसकी आँखों के सामने था। निर्निमेष यानी कि जैसे बिना पलक झपकाए हुए याचक की तरह वह प्रतीक्षा में डूबा हुआ था। किसी तरह से रात बीती। दोनों के हृदय व्यथित थे। किसी तरह आंचर रहित एक ठंडा और उबाऊ दिन गुजरने लगा। शाम की प्रतीक्षा थी तताँरा के लिए मानो पूरे जीवन की एक अकेली प्रतीक्षा थी। प्रतीक्षा मीन्स इंतज़ार। उसके गंभीर और शांत जीवन में ऐसा पहली बार हुआ था। वह अचंभित था, साथ ही रोमांचित भी। दिन ढलने के काफ़ी पहले वह लपाती की उस समुद्री चट्टान पर पहुँच गया। वामीरो की प्रतीक्षा में एक एक पल पहाड़ की तरह भारी था। उसके भीतर एक ही आशंका दौड़ रही थी, अगर वामीरो न आई तो। वह कुछ निर्णय नहीं कर पा रहा था, सिर्फ़ प्रतीक्षारत था। बस आस की एक किरण थी जो समुद्र की देह पर डूबती किरणों की तरह कभी भी डूब सकती थी। वह बार बार लपाती के रास्ते पर नज़रें दौड़ाता। सहसा सहसा मीन्स अचानक, नारियल के झुरमटों में उसे एक आकृति कुछ साफ हुई, कुछ और कुछ और। उसकी खुशी का ठिकाना न रहा। सचमुच वह वामीरो थी। लगा जैसे वह घबराहट में थी। वह अपने को छुपाते छुपाते हुए आगे बढ़ रही थी।
बीच बीच में वह इधर उधर दृष्टि दौड़ाना ना भूलती थी। फिर तेज कदमों से चलती हुई तताँरा के सामने आकर ठिठक गई। दोनों शब्दहीन थे। कुछ था जो दोनों के भीतर ही बह रहा था। एक टक निहारते हुए वे जाने कब तक खड़े रहे। सूरज समुद्र की लहरों में कहीं खो गया था। अंधेरा बढ़ रहा था। अचानक वामीरो कुछ सचेत हुई और घर की तरफ़ दौड़ पड़ी। तताँरा अब भी वहीं खड़ा था, निश्चल, शब्दहीन। बीच बीच में इधर उधर दृष्टि दौड़ाना ना भूलती थी। फिर तेज कदमों से चलती हुई तताँरा के सामने आकर ठिठक गई। दोनों शब्दहीन थे। कुछ था जो दोनों के भीतर ही बह रहा था, यानी कि दोनों एक दूसरे को निहारते हुए जाने कब तक खड़े रहे और समुद्र की जो लहरें थी वो कहीं खो गया था उसमें। अंधेरा भी होने लग गया था और अचानक वामीरो को कुछ होश आया और उसे देखा कि अंधेरा हो चुका है, इसलिए वह घर की तरफ़ दौड़ पड़ी। तताँरा अब भी वहीं पर खड़ा रहा। दोनों रोज उसी जगह पहुँचते और मूर्तिवत एक दूसरे को निर्निमेष ताकते रहते। बस भीतर समर्पण था जो अनवरत गहरा रहता। लपाती के कुछ युवकों ने इस मूक प्रेम को भांप लिया और खबर हवा की तरह बह उठी। वामीरो लपाती गाँव की थी और तताँरा पासा का। दोनों का संबंध संभव नहीं था। रीति के अनुसार दोनों को एक ही गाँव का होना चाहिए था। वामीरो और तताँरा को समझाने बुझाने के कई प्रयास किए गए, किंतु दोनों अडिग रहे। वे नियमितः लपाती के उसी समुद्री किनारे पर मिलते रहते और अफवाहें फैलती रही। कुछ समय के बाद पासा गाँव में एक पशु पर्व का आयोजन हुआ। पशु पर्व में हृष्ट पुष्ट पशुओं के प्रदर्शन के अतिरिक्त पशुओं से युवकों की शक्ति प्रतीक्षा परीक्षा प्रतियोगिता भी होती है। वर्ष में एक बार सभी गाँव के लोग हिस्सा लेते हैं। बाद में नृत्य, संगीत और भोजन का भी आयोजन होता है। शाम से भी लोग पासा में एकत्रित होने लगे, एकत्रित मीन्स इकट्ठे होने लगे। धीरे धीरे विभिन्न कार्यक्रम शुरू हुए। तताँरा का मन इन कार्यक्रमों में बिल्कुल भी नहीं लग रहा था। उसकी व्याकुल आँखें वामीरो को ढूँढने में लगी हुई थी। नारियल के झुंड के एक पेड़ के पीछे से उसे जैसे कोई झांकता हुआ दिखा। उसने थोड़ा और करीब जाकर पहचानने की चेष्टा की। वह वामीरो थी जो भयवश सामने आने में झिझक रही थी। उसकी आँखें तरल थी, होठ कांप रहे थे। तताँरा को देखते ही वह फूट कर रोने लगी। तताँरा भी विहल उठा। उससे कुछ बोलते ही नहीं बन रहा था। रोने की आवाज़ लगातार ऊँची होती जा रही थी। तताँरा किम कर्तव्य विमूढ़ था। वामीरो की रुदन स्वरों को सुनकर, मतलब रोने के स्वरों को सुनकर उसकी माँ वहाँ पहुँची और दोनों को देखकर आग बबूला हो उठी।
सारे गाँव वालों की उपस्थिति में यह दृश्य उसे बड़ा अपमानजनक लगा। इसी बीच गाँव के कुछ लोग भी वहाँ पहुँच गए। वामीरो की माँ बड़े गुस्से में, बड़े क्रोध में उफन उठी। उसने तताँरा को तरह तरह से अपमानित किया। गाँव के लोग भी तताँरा के विरोध में आवाज़ उठाने लगे। यह तताँरा के लिए बड़ा असहनीय था। वामीरो अब भी रोए जा रही थी। तताँरा भी गुस्से से भर उठा। उसे जहाँ विवाह की निषेध परंपरा पर शोभ था, वहीं अपनी असहायता पर खिज चढ़ रही थी। वामीरो को दुख उसे और गहरा कर रहा था। उसे मालूम न था कि क्या कदम उठाना चाहिए। अनायास उसका हाथ तलवार की मूठ पर जा टिका। क्रोध में उसने तलवार निकाली और कुछ विचार करता रहा। क्रोध लगातार अग्नि की तरह बढ़ रहा था। लोग सब सहम उठे, एक सन्नाटा सा खिंच गया। जब कोई राह ना सूझी तो क्रोध का शमन करने के लिए उसमें शक्ति भर उसे धरती में घोंप दिया, किसे? तलवार को, और ताकत से उसे खींचने लगा। वामीरो को दुख उसे और गहरा कर रहा था। उसे मालूम न था कि क्या कदम उठाना चाहिए। अनायास उसका हाथ तलवार की मूठ पर जा टिका। क्रोध में उसने तलवार निकाली और कुछ विचार करता रहा। क्रोध लगातार अग्नि की तरह बढ़ रहा था। लोग सहमे रहे, एक सन्नाटा सा खिंच गया। जब कोई राह ना सूझी तो क्रोध का शमन करने के लिए उसमें शक्ति भर उसे धरती में घोंप दिया और ताकत से उसे पूरी तरह से खींचने लगा, किसे? तलवार को। वह पसीने से नहा उठा। सब घबराए हुए थे। वह तलवार को अपनी तरफ़ खींचते खींचते दूर तक पहुँच गया। वह हाँफ भी रहा था। अचानक जहाँ तक लकीर खिंच गई थी, वहाँ एक दरार होने लग गई। मानो धरती के दो टुकड़े हो गए थे। धरती यानी कि दो टुकड़ों में बटने लगी। एक गड़गड़ाहट सी गूंजने लगी और लकीर की सीध में धरती फटती ही जा रही थी। द्वीप के अंतिम सिरे तक तताँरा धरती को मानो क्रोध में काटता हुआ जा रहा था। सभी व्याकुल हो उठे। लोगों ने ऐसे दृश्य की कभी कल्पना भी ना की थी और वे सब सिहर उठे। इधर वामीरो फटती हुई धरती के किनारे चीखती हुई दौड़ रही थी, तताँरा तताँरा तताँरा। उसकी करुणा चीख मानो गड़गड़ाहट में डूब गई। तताँरा दुर्भाग्यवश दूसरी तरफ़ था। द्वीप के अंतिम सिरे तक धरती को चाकता वह जैसे ही अंतिम छोर पर पहुँचा, द्वीप दो टुकड़ों में बंट चुका था। एक तरफ़ तताँरा था, दूसरी तरफ़ वामीरो। तताँरा को जैसे ही होश आया, उसने देखा उसकी तरफ़ का द्वीप समूह जो था वो समुद्र में धंसने लगा है। वह छटपटाने लगा। उसने छलांग लगाकर दूसरा सिरा थामना चाहा, किंतु जो उसकी पकड़ थी वह ढीली पड़ गई। मुँह से सिर्फ़ एक ही चीख उभर कर डूब रही थी, वामीरो वामीरो वामीरो। उधर वामीरो भी तताँरा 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 पुकार रही थी।
जो तताँरा था, वो लहूलुहान हो चुका था और अचेत होने लगा। कुछ देर बाद उसे कुछ कोई होश नहीं रहा। वह कटे हुए द्वीप के अंतिम भूखंड पर पड़ा हुआ था, जो कि दूसरे हिस्से से संयोगवश जुड़ा था। बहता हुआ तताँरा कहाँ पहुँचा, बाद में उसका क्या हुआ, कोई भी नहीं जानता। इधर वामीरो भी पागल सी हो उठी। वह हर समय तताँरा को खोजती हुई उसी जगह पर पहुँचती और घंटों वहाँ पर बैठी रहती और उसने खाना पीना भी छोड़ दिया। परिवार से वह एक तरह से अलग सी हो गई थी। लोगों ने उसे भी ढूँढने की बहुत कोशिश की, किंतु वामीरो का भी कोई सुराग ना मिल पाया। आज ना तताँरा है, ना वामीरो, किंतु उनकी यह प्रेम कथा घर घर में सुनाई जाती है। निकोबारियों का मत है कि तताँरा की तलवार से कार निकोबार के जो टुकड़े हुए, उसमें दूसरा लिटिल अंडमान है, जो कार निकोबार से आज छियानवे किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। निकोबार इस घटना के बाद दूसरे गांवों में भी आपसी वैवाहिक संबंध करने लगे। तताँरा वामीरो की त्यागमयी मृत्यु शायद इसी सुखद परिवर्तन के लिए थी। आई थिंक आपको बेटा ये चैप्टर समझ आ गया होगा। आपने अपनी बुक से भी इसको रीड करना है। धन्यवाद।